Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Cone Type Carring idlers के बारे में, यानी कि Cone Type Carring idler क्या होता है, कैसे होते हैं और इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है और इसके क्या-क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो friends, cone type carrying idler ऐसे कैरिंग idlers होते हैं जिनके एक या फिर दोनों साइड में कोनिकल शेप पोर्शन बना रहता है, जैसे कि आप यहाँ पर इमेज देख सकते हैं। ये है आपका सिंगल साइड Cone idler और ये है आपका डबल साइड Cone idler. देखिए, सिंगल साइड Cone idlers जो है वो एक फ्रेम में तीन idlers को यूज़ किया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें बोथ साइड Cone idlers की, तो इसमें दोनों साइड में कोन है, इसे फ्रेम में सिर्फ सिंगली यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि आपने देखा होगा कैरिंग idlers के फ्रेम होते हैं जिसमें तीन idlers हमको लगाने पड़ते हैं, लेकिन अगर आप डबल साइड Cone idlers को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक सिंगल आइडलर लगाना पड़ेगा। और फ्रेम का जो डिज़ाइन होगा वो भी बहुत ही सिंपल होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको तीन कैरिंग आइडलर वाले कॉम्प्लेक्स फ्रेम को, ट्रफ्ड फ्रेम को यूज़ करना नहीं पड़ रहा है। अब अगर हम बात करें वन साइड Cone idler की, यानी कि ऐसे कैरिंग आइडलर जिसमें एक साइड में कोन है, तो इस टाइप के कैरिंग idlers को दोनों कॉर्नर्स पे यूज़ किया जाता है। इसे सेम जो तीन फ्रेम वाले हमारे कैरिंग आइडलर फ्रेम आते हैं उसके साथ में यूज़ किया जाता है। इससे एडवांटेज क्या होता है, कोनिकल पोर्शन होने की वजह से दोनों एंड के idlers में कोनिकल पोर्शन होने की वजह से conveyor belt जो है वो आपकी पोजीशन पे चलते हैं और स्वे होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं और आपको हाई ट्रफ एंगल जो है वो मिल जाता है, जिससे कि आप ज़्यादा क्वांटिटी में, ज़्यादा वॉल्यूम में मटेरियल जो है वो कन्वे कर सकते हैं और स्पिलेज के चांस, मटेरियल स्पिलेज के चांस भी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी Cone Type Carring idlers के ऊपर। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।